नमस्कार दोस्तो, SBA Securities Morning Podcast में आपका स्वागत है आज के Podcast में हम Nifty, Bank Nifty में क्या उम्मीद करें इस पर बात करेंगे साथ यह से कौन से Sectors और Stocks है जिन पर आपको नजर रखनी चाहिए उस पर भी हम बात करेंगे तो दोस्तो, सबसे पहले अगर हम Markets को देखें और Global Markets पर एक नजर दोड़ा है तो जून टीन वे राश्ट्रे सुतनता दिवस के कारण अमेरिकी बाजार जो है क्लोस था तो वहाँ पर से आज की तरफ से कोई भी ऐसा संकेत नहीं Brent Crude Oil जो है Wednesday को 84.67 के स्तर पर सपाट बंद हुआ है इससे दैनिक पहन माने पर एक पुछ Candle Stick बनाई है जो वर्तमान स्तर पर एक हग तक Indecisiveness को इंगित करता है और आगे बढ़ते वे 85.18 के स्तर से उपर कोई भी स्ताई चाल इसकी ऊपर की जो यात्रा है उसको फिर से शुरू कर सकती है उस तिदी में ये अलपावदी में 88 के लेवल को टेस्ट कर सकता है और नीचे के और 83.20, 83 एक सपोर्ट के रूप में कारे करेगा बात करें डॉलर इंडेक्स की तो 105.22 के स्तर पर सपाट क्लोज हुआ है आगे बढ़ते वे 105.60, 105.70 रेस्टेंस के रूप में कारे करेगा वही 105 जो है जो 20 एमें लेवल भी है यहां पर सपोर्ट मिलने की संभावना है अब बात करते हैं इंडियन मार्केट्स की सबसे पहले निफ्टी की तो बुद्वार को निफ्टी ने पहले हाफ में अपनी जो पॉजिटिव जर्नी है उसको जारी रखा 23.664 पर एक और लाइफ टाइम हाय चिनित किया और इससे पहले कि दिन के अंद में मामूली प्रॉफिट बुकिंग देखी गई और ये एक फ्लैट नोट पर ही क्लोज हो पाया और बहुत हट तक अंडर परफॉर्मिंस दिखाई दी निफ्टी और बैंक निफ्टी अगर हम कंपेर करें तो दैनिक चार्ट पर इंडेक्स में दौनों तरफ विक बनी है और एक छोटी सी कैंडल हमने देखी है तो वो बड़े लेवल्स पर जरूर एक हक तक जो ट्रेडर्स है उनके माइंड में एक अर्न इन्ने की जो स्तितिय है उसका संकेत देती है और ये लगातार साथवा ट्रे लग रहा है कि एक करेगा और जब तक इसके ऊपर है तब तक 23,730 और उसके बाद 24,000 के दर्शन हो सकते हैं नीचे के और बात करें तो अगर ये लेवल 23,400 का तूटता है तो 23,320 और उसके बाद 23,250 तक इंडेक्स में हमको प्रॉफिट टेकिंग नजर आ सकती है फ्यूच नजर आता है इंडेक्स के घटक के बारे में बात करें यानि इंडेक्स की कंपोनेंट्स के बारे में तो 11 में लॉफिट अप एक में शॉट कवरिंग 25 में शॉट बिल्ड़ और 13 में लॉफिट अन्वाइंडिंग नजर आ रही है और OIPCR जो है फ्रेंड 0.97 पर है मैक्स प बढ़तावा नजर आया है बात करें पुट की तो तीस पांसो और तीस चार सो में सिग्निफिकेंट ओपन इंट्रेस्ट बढ़तावा नजर आ रहा है बैंक निफ्टी को देखें तो हमारी उमीदों के अनुरूप बैंकिंग बेंचमांक इंडेक्स बैंक निफ्टी ने ब पास समाप्त होने के बाद हमने देखा कि थोड़ा सा जरूर वहां पर उपर से प्रॉफिटिंग नजर आया लेकिन जो कल का दिन था वह बैंक निफ्टी ही लीड करता वा नजर आया यानि पूरा फिनांस अगर हम देखें प्राइविट बैंकिंग देखें तो इस तरह से प्राइवेट बैंक जो थे उनके सपोर्ट जो है यहां पर साफ साफ नजरा आ रहा था और उसके बाद एक मामूली उपरी छाय के साथ पेजी वाली केंडल स्टिंक इसने बनाई है क्योंकि इंडेक्स आल टाइम हाई लेवल पर कारोबार कर रहा है इसलिए सभी जो भी मे अग्यानिक लेवल को भी टेस्ट करने की संभावना और उसके बाद 52-500 का लेवल जो है हमको नजर आ सकता है नीची के और बात करें तो 50-900-50-800 यह एक जो है सपोर्ट हमको नजर आ सकता है फ्यूचेज में 2% के आसपास की विद्धी हुई है और क्युमलेटिव ओपन इं इंटरिस्ट कॉल में उपन इंटरिस्ट बढ़तावा नजर आया उसके बाद 52,000 वहीं पुट में 51-200 और 51,000 के स्ट्राइक में उपन इंटरिस्ट बढ़तावा नजर आया है जून एक्सपाइरी के लिए OIPCR 1.03 पर प्लेजड है और मैक्स पें जो है 51,000 के स्ट्राइक मे रखा गया है बात करें इंडिया विक्स की तो 11.63 का निचला स्टर चिनित किया उसके बाद ओवर सोल्ड स्टरों से उसमें जरा सी वापसी जरूर हमने देखी इसने बुद्धवार के सत्रम को लगबग 6% की बढ़त के साथ 13.71 के स्टर पर समाप किया है आगे बढ़ते व अगर हम देखे सेक्टेस की बात करें तो निफ्टी बैंक प्राइवेट बैंक और निफ्टी फिनांशल सर्विसेज जो है बहुत ही अच्छा प्रदर्शन करने में काम्याब रहे और इनके इसी प्रदर्शन को आगे भी पॉसिबिलिटी है कि जारी रह सकता है यहां पर एक और इंडेक्स की बात करनी आवशक है वो है निफ्टी आईटी जो है फ्रेंस दैनिक प्रेमाने पर बुलिश पैनिंट ब्रेक आउट देनी की कगार पर है 35-200 के इस तर से ऊपर कोई भी स्थाई चाल निफ्टी आईटी में तेज उचाल लाएगी और उस्तिती में यह 36,000 के लेवल को टेस्ट कर सकता है दो जरूर आईटी सेक्टर जो है उसको आपके वाच लिस्ट में होना चाहिए एफाई डिया डिटा की बात करें तो कल एफाई और डिया दोनों ही 7908.36 करोड और 7107.8 करोड के शुद्ध खरीदार थे लगातार 7 दिनों तक एफाई य खरीदे हैं फॉर फ्यूचे की मूर्चे पर एफाई ने 12-521 कॉहुचै कि खरीदे हैं वही ऑप्शन से मूर्चे पर एफाई ने 32-540 कॉल पाट्रक्त बेचे हैं और 35-80-結czaं पुट ओप्शन कॉन पांट्रेक्ट बेचे हैं सब्स्ध तो ऐजके पॉड के लिए बस इतन स्टीं.